नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ साइबा। माफियाओं पर लगातार चल रहे एक्शन से अपराधी थर-थर कांप रहे हैं। योगी सरकार इस वक्त पूरी तरह से इस मूड में है कि किसी भी अपराधी या माफिया को मिट्टी में मिलाना है। इसी का नतीजा है कि पुलिस प्रशासन करोड़ों की संपत्ति को जब्त कर रहा है और कुर्की भी कर रहा है। अब पुलिस के हाथ एक ऐसे माफिया का कुबेर का खजाना लगा है जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है और जिसे देखकर अफसर भी चकरा गए हैं। कौन है वो माफिया जिसकी संपत्ति को देखकर बड़े-बड़े अधिकारियों के होश उड़ गए हैं? देखिए इस खास रिपोर्ट में। पूर्वांचल के माफिया सुधीर सिंह की अकूत कमाई और उससे जुटाई दौलत को देखकर प्रशासन भी हैरान है। अब तक 300 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति जब्त की जा चुकी है और अभी कई और संपत्तियां जब्त की जानी है। गोरखपुर में पिपरौली के ब्लॉक प्रमुख रहे प्रदेश स्तरीय माफिया सुधीर सिंह के खिलाफ ताजा कार्रवाई प्रशासन ने की है। इस दिन सुधीर और उसके भाई के नाम की 200 करोड़ पंचानबे लाख की संपत्ति जब्त की गई। पुलिस प्रशासन का दावा है कि सुधीर ने ये संपत्ति अपराध की कमाई से बनाई थी। गैंगस्टर एक्ट के अलग-अलग मुकदमों के तहत जिले में अब तक की ये दूसरी बड़ी कार्रवाई है। माफिया सुधीर सिंह पर 4 बार गैंगस्टर का मुकदमा दर्ज किया जा चुका है। इससे पहले भी 22 अक्टूबर 2023 को उसकी 100 करोड़ 5 लाख रुपए की संपत्ति जब्त की गई थी। जांच के दौरान ये नई संपत्ति सामने आई थी। हालांकि अभी 200 करोड़ के करीब की संपत्ति और जब्त हो सकती है। गीड़ा क्षेत्र के कालेसर निवासी पूर्व ब्लॉक प्रमुख माफिया सुधीर पर 40 से ज्यादा मुकदमे दर्ज हैं। माफिया के ऊपर 4 बार गैंगस्टर की कार्रवाई भी हो चुकी है। गैंगस्टर के तहत ही प्रशासन ने इससे पहले 2022 में भी 2 बार माफिया की 14 करोड़ की संपत्ति को जब्त किया था, जिसमें शाहपुर इलाके में स्थित मकान और बाकी संपत्तियां शामिल थी। हालांकि जांच में पता चला कि माफिया के पास अभी काफी संपत्ति है। उसके नाम की कई जमीनें हैं जिसका रिकॉर्ड उसने राजस्व टीम की मदद से दबवा लिया था। गीड़ा पुलिस की जांच में सामने आया है कि अपराध के जरिए अर्जित धन से अपने और अपने परिजनों के नाम से उसने अवैध संपत्ति बनाई है। तहसीलदार राकेश कुमार कनौजिया, सहजनवा और लेखपाल वरुण सिंह और पुलिसकर्मियों की मौजूदगी में जब्तीकरण की कार्रवाई की गई। जब्त की गई संपत्ति की अनुमानित कीमत लगभग 200 करोड़ पंचानवे लाख रुपए आंकी गई है, जबकि 22 अक्टूबर को जब्त हुई संपत्ति की कीमत 100 करोड़ 5 लाख रुपए आंकी गई थी। एसपी नॉर्थ मनोज कुमार अवस्थी ने कहा कि गैंगस्टर एक्ट के तहत माफिया सुधीर की संपत्ति को जब्त कराया गया है।
आगे भी कार्रवाई जारी रहेगी। दरअसल आपको बता दें, माफिया सुधीर सिंह पर एनबीएलयू जारी हुआ, पुलिस ने तलाश शुरू की, उसके बाद उसने पुलिस के हाथ आने की जगह महाराजगंज में कोर्ट में सरेंडर कर दिया और जेल पहुंच गया। माफिया सुधीर सिंह वर्तमान में जेल में बंद है। उसके क्राइम के मामले में सजा दिलवाने के लिए पुलिस की पैरवी जारी है। सुधीर की गीड़ा के नसौड़ इलाके में मौजूद प्रॉपर्टी पर दुर्गा पंडाल रखने की वजह से नवरात्र में जब्ती की कार्रवाई रोक दी गई थी। प्रशासन ने पहले 100 करोड़ की संपत्ति जब्त की थी। अगले दिन गीड़ा के नौसड़ इलाके में मौजूद संपत्ति जब्त की तैयारी थी, पर जैसे ही टीम सर्वे करने पहुंची पता चला कि वहां तो दुर्गा पंडाल रखा गया है। उसके बाद टीम ने अपनी ये कार्रवाई विसर्जन तक रोक दी थी। विसर्जन खत्म होने के बाद एक बार फिर पुलिस और प्रशासन की टीम ने कार्रवाई की है। माफियाओं की कमर तोड़ने के साथ ही अंडरग्राउंड क्राइम की जड़ें तलाशने में जुटी पुलिस को माफिया सुधीर सिंह के 500 करोड़ की 13 संपत्तियों का पता लगा है। पुलिस ने इसमें से अभी तक सिर्फ 301 करोड़ की 3 संपत्तियों की जब्ती की है। आने वाले दिनों में जब्ती की और भी कार्रवाई की जा सकती है। माफिया ने करोड़ों की संपत्ति को हड़पने के लिए दान पत्र का इस्तेमाल भी किया है, जिसका अब भांडाफोड़ हो चुका है। अब इस पूरे मामले की आगे की कार्रवाई क्या होती है, ये देखना काफी ज्यादा अहम होगा। इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।